C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है।
पाठ ग्यारह, Jab Cinema Ne Bolna Seekha, पृष्ठ उनसठ।
वे सभी सजीव हैं, सांस ले रहे हैं, शत प्रतिशत बोल रहे हैं। अठहत्तर मुर्दा इंसान ज़िंदा हो गए, उनको बोलते, बातें करते देखो। देश की पहली सवाक, बोलती Film Aalam- Aara के पोस्टरों पर विज्ञापन की यह पंक्तियाँ लिखी हुई थी। 14 मार्च 1931 की वह ऐतिहासिक तारीख भारतीय Cinema में बड़े बदलाव का दिन था। इसी दिन पहली बार भारत के Cinema ने Bolna Seekha था। हालाँकि वह दौर ऐसा था जब मूक Cinema लोकप्रियता के शिखर पर था। पहली बोलती Film जिस साल प्रदर्शित हुई, उसी साल कई मूक फिल्में भी विभिन्न भाषाओं में बनी, मगर बोलती फिल्मों का नया दौर शुरू हो गया था।
पहली बोलती Film Aalam- Aara बनाने वाले फिल्मकार थे अर्देशिर एम ईरानी। अर्देशिर ने उन्नीस सौ उनतीस में हॉलीवुड की एक बोलती Film शो बोट देखी और उनके मन में बोलती Film बनाने की इच्छा जगी। पारसी रंगमंच के एक लोकप्रिय नाटक को आधार बनाकर उन्होंने अपनी Film की पटकथा बनाई। इस नाटक के कई गाने ज्यों के त्यों Film में ले लिए गए। एक इंटरव्यू में अर्देशिर ने उस वक्त कहा था, हमारे पास कोई संवाद लेखक नहीं था, गीतकार नहीं था, संगीतकार नहीं था। इन सब की शुरुआत होनी थी। अर्देशिर ने Film के गानों के लिए स्वयं की धुनें चुनी। Film के संगीत में महज तीन वाद्य, तबला, हारमोनियम और वायलिन का इस्तेमाल किया गया। Aalam- Aara में संगीतकार या गीतकार में स्वतंत्र रूप से किसी का नाम नहीं डाला गया। इस Film में पहले पार्श्व गायक बने डब्ल्यू एम खान। पहला गाना था, दे दे खुदा के नाम पर प्यारे, अगर देने की ताकत है।
Aalam- Aara का संगीत उस समय डिस्क फॉर्म में रिकॉर्ड नहीं किया जा सका। Film की शूटिंग शुरू हुई तो साउंड के कारण ही इसकी शूटिंग रात में करनी पड़ती थी। मूक युग की अधिकतर फिल्मों को दिन के प्रकाश में शूट कर लिया जाता था, मगर Aalam- Aara की शूटिंग रात में होने के कारण इसमें कृत्रिम प्रकाश व्यवस्था करनी पड़ी। यहीं से प्रकाश प्रणाली बनी जो आगे Film निर्माण का जरूरी हिस्सा बनी। Aalam- Aara ने भविष्य के कई स्टार और तकनीशियन तो दिए ही, अर्देशिर की कंपनी तक ने भारतीय Cinema के लिए डेढ़ सौ से अधिक मूक और लगभग सौ सवाक फिल्में बनाई। Aalam- Aara film Arabian Nights जैसी फैंटेसी थी। Film ने हिंदी उर्दू के मेल वाली हिंदुस्तानी भाषा को लोकप्रिय बनाया। इसमें गीत, संगीत तथा नृत्य के अनोखे संयोजन थे।
Film की नायिका जुबैदा थी, नायक थे विट्ठल। वे उस दौर के सर्वाधिक पारिश्रमिक पाने वाले स्टार थे। उनके चयन को लेकर भी एक किस्सा काफ़ी चर्चित है। विट्ठल को उर्दू बोलने में मुश्किलें आती थीं। पहले उनका बतौर नायक चयन किया गया, मगर इसी कमी के कारण उन्हें हटाकर उनकी जगह महबूब को नायक बना दिया गया। विट्ठल नाराज़ हो गए और अपना हक पाने के लिए उन्होंने मुकदमा कर दिया।
पृष्ठ इकसठ।
उस दौर में उनका मुकदमा मोहम्मद अली जिन्ना ने लड़ा, जो तब के मशहूर वकील हुआ करते थे। विट्ठल मुकदमा जीते और भारत की पहली बोलती Film के नायक बने। उनकी कामयाबी आगे भी जारी रही। मराठी और हिंदी फिल्मों में वे लंबे समय तक नायक और स्टंटमैन के रूप में सक्रिय रहे। इसके अलावा Aalam- Aara में सोहराब मोदी, पृथ्वीराज कपूर, याकूब और जगदीश सेठी जैसे अभिनेता भी मौजूद रहे। आगे चलकर जो Film उद्योग के प्रमुख स्तंभ बने।
यह Film 14 मार्च 1931 को मुंबई के मैजेस्टिक Cinema में प्रदर्शित हुई। Film आठ सप्ताह तक हाउसफुल चली और भीड़ इतनी उमड़ती थी कि पुलिस के लिए नियंत्रण करना मुश्किल हो जाया करता था। समीक्षकों ने इसे भड़कीली फैंटेसी Film करार दिया था, मगर दर्शकों के लिए यह Film एक अनोखा अनुभव थी। यह Film दस हज़ार फुट लंबी थी और इसे चार महीनों की कड़ी मेहनत से तैयार किया गया था। सवाक फिल्मों के लिए पौराणिक कथाओं, पारसी रंगमंच के नाटकों, अरबी प्रेम कथाओं को विषय के रूप में चुना गया। इनके अलावा कई सामाजिक विषयों वाली फिल्में भी बनी। ऐसी ही एक Film थी खुदा की शान। इसमें एक किरदार महात्मा गांधी जैसा था। इसके कारण सवाक Cinema को ब्रिटिश प्रशासकों की तीखी नज़र का सामना करना पड़ा। सवाक Cinema के नए दौर की शुरुआत कराने वाले निर्माता निर्देशक अर्देशिर इतने विनम्र थे कि जब 1956 में Aalam- Aara के प्रदर्शन के 25 वर्ष पूरे होने पर उन्हें सम्मानित किया गया और उन्हें भारतीय सवाक फिल्मों का पिता कहा गया तो उन्होंने उस मौके पर कहा था, मुझे इतना बड़ा खिताब देने की ज़रूरत नहीं है। मैंने तो देश के लिए अपने हिस्से का ज़रूरी योगदान दिया है। पृष्ठ बासठ।
जब पहली बार Cinema ने Bolna सीख लिया, Cinema में काम करने के लिए पढ़े लिखे अभिनेता अभिनेत्रियों की ज़रूरत भी शुरू हुई, क्योंकि अब संवाद भी बोलने थे। सिर्फ़ अभिनय से काम नहीं चलने वाला था। मूक फिल्मों के दौर में तो पहलवान जैसे शरीर वाले, स्टंट करने वाले और उछल कूद करने वाले अभिनेताओं से काम चल जाया करता था।
अब उन्हें संवाद Bolna था और गायन की प्रतिभा की कद्र भी होने लगी थी। इसलिए Aalam- Aara के बाद आरंभिक सवाक दौर की फिल्मों में कई गायक अभिनेता बड़े पर्दे पर नजर आने लगे। हिंदी उर्दू भाषाओं का महत्व बढ़ा। Cinema में देह और तकनीक की भाषा की जगह जन प्रचलित बोलचाल की भाषाओं का दाखिला हुआ। Cinema ज़्यादा देसी हुआ। एक तरह की नई आज़ादी थी जिससे आगे चलकर हमारे दैनिक और सार्वजनिक जीवन का प्रतिबिंब फिल्मों से बेहतर होकर उभरने लगा। अभिनेताओं अभिनेत्रियों की लोकप्रियता का असर उस दौर के दर्शकों पर भी खूब पड़ रहा था। माधुरी नाम की Film में नायिका सुलोचना की हेयर स्टाइल उस दौर में औरतों में लोकप्रिय थी। औरतें अपनी केश सज्जा उसी तरह कर रही थीं। अर्देशिर ईरानी की फिल्मों में भारतीय के अलावा ईरानी कलाकारों ने भी अभिनय किया था। स्वयं Aalam- Aara भारत के अलावा श्रीलंका, बर्मा और पश्चिम एशिया में पसंद की गई। भारतीय Cinema के जनक फाल्के को सवाक Cinema के जनक आर्देशिर ईरानी की उपलब्धि को अपनाना ही था, क्योंकि वहां से Cinema का एक नया युग शुरू हो गया था। प्रदीप तिवारी।
पृष्ठ तिरसठ। प्रश्न अभ्यास।
पाठ से।
एक, जब पहली बोलती Film प्रदर्शित हुई तो उसके पोस्टरों पर कौन से वाक्य छापे गए? उस Film में कितने चेहरे थे? स्पष्ट कीजिए।
दो, पहला बोलता Cinema बनाने के लिए फिल्मकार आर्देशिर एम ईरानी को प्रेरणा कहाँ से मिली? उन्होंने Aalam- Aara Film के लिए आधार कहाँ से लिया? विचार व्यक्त कीजिए।
तीन, विट्ठल का चयन आला मारा Film के नायक के रूप में हुआ, लेकिन उन्हें हटाया क्यों गया? विट्ठल ने पुनः नायक होने के लिए क्या किया? विचार प्रकट कीजिए।
चार, पहली सवाक Film के निर्माता निर्देशक आर्देशिर को जब सम्मानित किया गया तब सम्मानकर्ताओं ने उनके लिए क्या कहा था? आर्देशिर ने क्या कहा और इस प्रसंग में लेखक ने क्या टिप्पणी की है? लिखिए। पाठ से आगे।
एक, मूक Cinema में संवाद नहीं होते, उसमें दैहिक अभिनय की प्रधानता होती है, पर जब Cinema बोलने लगा उसमें अनेक परिवर्तन हुए। उन परिवर्तनों को अभिनेता, दर्शक और कुछ तकनीकी दृष्टि से पाठ का आधार लेकर खोजें, साथ ही अपनी कल्पना का भी सहयोग लें।
दो, डब फिल्में किसे कहते हैं? कभी-कभी डब फिल्मों में अभिनेता के मुंह खोलने और आवाज में अंतर आ जाता है। इसका कारण क्या हो सकता है? अनुमान और कल्पना।
एक, किसी मूक Cinema में बिना आवाज़ के ठहाकेदार हँसी कैसी दिखेगी? अभिनय करके अनुभव कीजिए।
दो, मूक Film देखने का एक उपाय यह है कि आप टेलीविज़न की आवाज़ बंद करके Film देखें। उसकी कहानी को समझने का प्रयास करें और अनुमान लगाएँ कि Film में संवाद और दृश्य की हिस्सेदारी कितनी है।
पृष्ठ चौसठ।
भाषा की बात।
एक, सवाक शब्द वाक के पहले स लगाने से बना है। स उपसर्ग से कई शब्द बनते हैं। निम्नलिखित शब्दों के साथ स का उपसर्ग की भांति प्रयोग करके शब्द बनाएँ और शब्दार्थ में होने वाले परिवर्तन को बताएँ। हित, परिवार, विनय, चित्र, बल, सम्मान।
दो, उपसर्ग और प्रत्यय दोनों ही शब्दांश होते हैं। वाक्य में इनका अकेला प्रयोग नहीं होता। इन दोनों में अंतर केवल इतना होता है कि उपसर्ग किसी भी शब्द के पहले लगता है और प्रत्यय बाद में। हिंदी के सामान्य उपसर्ग इस प्रकार हैं। अ, अन, नि, दु, क, कु, स, सु, अध, बिन, औ आदि। पाठ में आए उपसर्ग और प्रत्यय युक्त शब्दों के कुछ उदाहरण नीचे दिए जा रहे हैं। मूल शब्द,
वाक, स, रिक्त स्थान, सवाक,
उपसर्ग, प्रत्यय, शब्द, मूल शब्द, उपसर्ग, प्रत्यय, शब्द,
लोचन, सु, आ, सुलोचना,
मूल शब्द, उपसर्ग, प्रत्यय, शब्द,
Film, रिक्त स्थान, कार, फिल्मकार,
मूल शब्द,
कामयाब, रिक्त स्थान, ई, कामयाबी।
उपसर्ग, प्रत्यय, शब्द। इस प्रकार के पंद्रह पंद्रह उदाहरण खोज कर लिखिए और अपने सहपाठियों को दिखाइए। शब्दार्थ, सवाक Film,
मूक Film के बाद बनी बोलती Film.
पटकथा,
Film के लिए लिखी जाने वाली कहानी।
संवाद,
Film में की जाने वाली बातचीत।
पार्श्व गायक,
पर्दे के पीछे से गाने वाला।
डिस्क फॉर्म,
रिकॉर्डिंग का एक रूप।
किरदार,
अभिनेता की भूमिका, चरित्र।
खिताब।
उपाधि, सम्मान। अभी आप सुन रहे थे पाठ ग्यारह, Jab Cinema Ne Bolna Seekha. प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.